बच्चे प्रकृति की देन है, किंतु भारत रेडीमेड बच्चा बनाने की फैक्ट्री बन गया है। सुनने में यह बात भले ही अजीब सी लगती है, किंतु सच्चाई यही है कि भारत के अपर क्लास और मिडिल क्लास परिवारों में रेडीमेड बच्चे बनाने की फैक्ट्रियाँ खुल गई हैं। अब बच्चे ईश्वर की देन समझकर स्वीकार नहीं किए जाते, अपितु प्लान किए जाते हैं। आज से लगभग 10 साल पहले तक भारत में जहाँ 18-19 साल की विवाहित युवतियाँ और 21-22 साल के विवाहित युवक दो तीन बच्चों के माता पिता बन जाते थे, अब सामान्यतः 31-32 साल से पहले कोई युवक पिता और 27-28 साल से पहले कोई युवती माता नहीं बनती। बच्चे जहाँ दाम्पत्य जीवन की प्राथमिकता हुआ करते थे, अब पति पत्नी की नौकरियाँ ही दाम्पत्य जीवन की प्राथमिकताएँ बन गई हैं। कैरियर बनाने के चक्कर में शहरी अपर क्लास और शहरी मिडिल क्लास परिवारों के लड़के तीस इकतीस साल से पहले और लड़कियाँ पच्चीस छब्बीस साल से पहले शादी के बारे में सोचते तक नहीं हैं। शादी के बाद भी उन्हें बच्चा प्राप्त करने की जल्दी नहीं होती, अपितु बच्चा बनाने का इवेंट प्लान किया जाता है। बच्चे के माता पिता प्री डिलीवरी और पोस्ट डिलीवरी मैटरनरी लीव अर्थात प्रसव पूर्व एवं प्रसव पश्चात छुट्टियाँ अरेंज करते हैं। पहले बच्चे को बनाने का निर्णय लेने के बाद किसी ज्योतिषी की राय ली जाती है कि बच्चे को कब जन्म दिया जाए तथा कहाँ जन्म दिया जाए। ज्योतिषी बच्चे के कंसीव होने की तारीख तय करता है ताकि बच्चा भाग्यशाली पैदा हो। जब बच्चे का जन्म समय निकट आता है तो ज्योतिषी से समय पूछा जाता है कि बच्चे को डिलीवरी कितने बजे और कहाँ करवाई जाए। ज्योतिषी के बताए समय एवं स्थान पर गर्भवती स्त्री का पेट चिरवाकर बच्चा बाहर निकाल लिया जाता है। इस प्रक्रिया को भारत में सिजेरियन डिलीवरी करवाना कहा जाता है। इस कार्य में डॉक्टरों और प्राइवेट नर्सिंग होम की चांदी हो जाती है और माता पिता को एक सौभाग्यशाली रेडीमेड बच्चा मिल जाता है। ज्योतिषी द्वारा बताए गए समय पर प्राप्त किया गया बच्चा रॉ मटेरियल की तरह होता है। इसके आगे का निर्माण करने के लिए देश में कई तरह के कारखाने खुले हुए हैं। पहला कारखाना क्रैच या क्रैश के नाम से जाना जाता है। इसमें छः माह के बच्चे को जमा करवाया जाता है, क्योंकि अब तक बच्चे के माता पिता की प्री डिलीवरी और पोस्ट डिलीवरी मैटरनरी लीव खत्म हो चुकी होती हैं।
क्रैच नामक कारखाने में बच्चे के साथ साथ उसके डायपर, दूध की बोतलें और बिस्किट भी जमा करवाए जाते हैं। इस कारखाने में आया नामक मेड सर्वेंट माता की भूमिका निभाती हैं तथा तब तक बच्चों के दूध की बोतल और डायपर बदलती रहती हैं जब तक कि देर शाम तक बच्चे को डिलीवरी करने वाली माता ऑफिस से आकर उसे ले नहीं जाती। लगभग ढाई साल क्रैच नामक कारखाने में बोतल का दूध और मैदे के बिस्कुट खाकर बच्चे का शरीर बनाया जाता है। क्रैच के बाद बच्चे को प्ले स्कूल नामक कारखाने में ले जाया जाता है। यहाँ बच्चा colour, digits, alphabets, fruits, animals, birds आदि की बनावट को पहचानना सीखता है। लगभग एक साल बाद बच्चे को प्ले स्कूल नामक कारखाने से निकालकर नर्सरी या प्री स्कूल नामक कारखाने में डाला जाता है। यहाँ बच्चा प्रेप, एलकेजी और यूकेजी नामक वर्कशॉप में ट्यून किया जाता है। उसे नंबर्स बोलना, टेबल बोलना, पोएम्स राइम करना सीखना होता है। अब बच्चा लगभग साढ़े चार साल का हो चुका होता है, इसलिए उसे अपेक्षाकृत बड़े कारखाने में ले जाया जाता है जिसे स्कूल कहते हैं। इस स्कूल में एडमिशन के लिए बच्चे के साथ साथ बच्चे के माता पिता का भी एग्ज़ाम और इंटरव्यू होता है। माता पिता अपने बच्चे को लेकर एक स्कूल से दूसरे स्कूल तक भटकते हैं। स्कूल नामक किसी न किसी कारखाने में आखिर बच्चे को एडमिशन मिल ही जाता है। इस कारखाने में बच्चा लगभग बारह तेरह साल तक रहता है। इस कारखाने में बच्चे को शिक्षा देने वाले कुशल कारीगरों द्वारा रोज अपने तरीके से बच्चे को ठोका, पीटा तथा तोड़ा मरोड़ा जाता है। माता पिता पर दबाव दिया जाता है कि वे महंगी ड्रेस, टाई, शू, टिफिन आदि के माध्यम से बच्चे की डेंटिंग और पेंटिंग पर विशेष ध्यान दें। इस कारखाने में बच्चे को रोज होमवर्क दिया जाता है, जिसे बच्चे के वे माता पिता देर रात तक बैठकर पूरा करते हैं जो अपने ऑफिसों में अपने बॉस की डांट खाकर और कंपनियों के टारगेट पूरे करने के लिए धक्के झेल झेल कर बुरी तरह से मुरझाए चेहरे लेकर रोज घर में घुसते हैं। स्कूल नामक कारखाना हर महीने पेरेंट टीचर्स मीटिंग का आयोजन करता है। इस मीटिंग में स्कूल में काम कर रहे शिक्षा के कुशल कारीगर माता पिता को बेझिझक डांटते फटकारते हैं कि आपका बच्चा रेडीमेड बच्चा बनने की दिशा में बहुत कमजोर है, क्योंकि आप लोग घर नामक कारखाने में ढंग से बच्चे पर ध्यान नहीं दे रहे। माता पिता नामक कच्चे कारीगर सॉरी सॉरी बोलकर खीसे निपोरते हैं, बगलें झांकते हैं और बच्चे की तरफ रिरियाई आंखों से देखते हुए उसके भविष्य के प्रति आशंका व्यक्त करते हैं। इस कारखाने में बच्चे को पढ़ाई के साथ साथ जीवन जीने की तैयारी भी करवाई जाती है। उसे क्राफ्ट कहा जाता है। इस क्राफ्ट को तैयार करने के लिए बच्चे को फिर से माता पिता की सहायता लेनी पड़ती है। माता पिता बच्चे के लिए क्राफ्ट तैयार कराने के लिए बाजार की शरण लेते हैं। बाजार में उनका सामना नए प्रकार के कारखानों से होता है, जहां तरह तरह के रेडीमेड क्राफ्ट बिकते हैं।
माता पिता अपनी हैसियत के अनुसार कोई एक क्राफ्ट खरीद कर बच्चों के साथ स्कूल नामक कारखाने में भिजवा देते हैं। स्कूल नामक कारखाने का उदार हृदय कारीगर, जिसे क्लास टीचर कहते हैं, बच्चे के कुशल कारीगर होने की घोषणा करता है और उसकी मार्कशीट में अच्छे नंबर चढ़ाता है। इस बीच स्कूल में जमा कराया गया क्राफ्ट फिर से बाजार के क्राफ्ट कारखाने में बिकने के लिए पहुंच जाता है। स्कूल नामक कारखाने में बच्चे की पर्सनैलिटी को सुधारने के लिए उसे स्टेज परफॉर्मेंस के लिए भी तैयार किया जाता है। उसे फैंसी ड्रेस कंपटीशन या सिंगिंग कंपटीशन या ग्रुप डांस आदि के लिए ट्रेन किया जाता है। स्कूल नामक कारखाना एक बार फिर माता पिता को आदेश भिजवाता है कि वे अपने बच्चे को अमुक प्रकार की ड्रेस सिलवाएं या किराए पर लाकर दें। स्कूल नामक कारखाना साल में एक दिन बच्चों के माता पिता को स्कूल के एनुअल डे फंक्शन पर बुलाकर कारखाने में तैयार हो रहे बच्चे का आर्ट टैलेंट और स्किल दिखाते हैं। माता पिता अपने रेडीमेड बच्चे के नपे तुले कदम और सधे हुए स्वर को देखकर निहाल होते हैं और स्कूल नामक कारखाने की प्रशंसा में तालियां बजाते हैं। लगभग बारह साल बाद स्कूल नामक कारखाना घोषणा करता है कि माता पिता अपने बच्चे को वापस लेकर जाएं, क्योंकि अब वह और भी बड़े कारखाने में जाने के लिए तैयार हो गया है। अब बच्चा लगभग पाँच सात साल तक कॉलेज या यूनिवर्सिटी नामक कारखाने में तैयार होता है। यहाँ माता पिता का रोल हर साल फीस भरने तक सीमित रह जाता है, क्योंकि रेडीमेड बच्चा अपने पुराने कारखानों में लिए गए अनुभव के आधार पर इस कारखाने में स्वतंत्र रूप से विचरण करता हुआ अपना निर्माण लगभग स्वयं करता है। कॉलेज नामक कारखाने से निकलकर अब बच्चे को, जो कि युवा हो चुका होता है, किन्हीं तीन कारखानों में से किसी एक कारखाने को चुनना होता है। पहला कारखाना होता है बिजनेस का। इस कारखाने को सामान्यतः वही युवा चुनते हैं जिनके घर में पहले से कोई बिजनेस चल रहा हो। दूसरा कारखाना होता है सरकारी नौकरी का। इस कारखाने को सामान्यतः वे युवा चुनते हैं जिनका किसी कोटे में रिजर्वेशन होता है या जो ऊंची पहुंच अथवा रसूख जैसा कुछ सामान रखते हैं या फिर जिनके माता पिता के पास देने के लिए रिश्वत वगैरह होती है। ऐसे युवा भी सरकारी नौकरी के कारखाने में घुसने में सफल हो जाते हैं, जो जी तोड़ मेहनत के बल पर या कोचिंग इंस्टीट्यूट नामक कारखाने के बल पर अपनी नैया पार लगाते हैं। सरकारी नौकरी के कारखाने में घुसने के लिए सामान्यतः दो चार साल कोचिंग इंस्टीट्यूट नामक कारखानों में खपाने ही पड़ते हैं। तीसरा कारखाना होता है प्राइवेट नौकरियों का। इस कारखाने में दो प्रकार की नौकरियां होती हैं। पहली वे जिनमें सैलरी नहीं मिलती, पैकेज मिलते हैं। सामान्यतः प्रोफेशनल और टेक्निकल डिग्रियां बांटने वाले कारखानों की बीटेक, सीए और एमबीए नामक वर्कशॉप्स में से निकले कुछ होनहार युवा पैकेज वाली नौकरियों में घुसते हैं।
प्राइवेट नौकरियों वाले कारखानों में सैलरी पाने वाले युवा भी होते हैं जो बीए, बीकॉम, बीएससी आदि की डिग्रियां देने वाले यूजी, पीजी कॉलेज नामक अपेक्षाकृत छोटे कारखानों से निकलते हैं। इस प्रकार 30-31 साल का होते होते बच्चा किसी तरह सेटल होने के कगार पर आ जाता है। यही वह बिंदु होता है जहां उसके उसकी मैरिज प्लान करने और अपने स्वयं के लिए एक बच्चा प्लान करने की नई शुरुआत होती है। इसके बाद उसे फिर से उन्हीं कारखानों के चक्कर लगाने को विवश होना पड़ता है जिन कारखानों से अभी कुछ साल पहले वह स्वयं निकलकर आया होता है। भारत की फैक्ट्रियों में रेडीमेड बच्चे बनाने का ये सिलसिला कब तक इसी प्रकार चलता रहेगा, कोई नहीं कह सकता।